अमेरिका में जहाँ सब लोग भागना चाहते हैं आजकल, नाइनटीन सिक्सटीज़ में वो सिविल राइट मूवमेंट्स कर रहे हैं कि जो काला आदमी आपके पास बैठ सकता है कि नहीं। तो it it's a revolutionary breakthrough nineteen century में ये कहना, पहली बात तो ये है। और उस, उसी समय से हर करीब दशक में आप देखेंगे कि कांग्रेस जो स्वराज की जो परिभाषा है इसको बढ़ाती जाती है। आपने खुद ही कहा था कि मिडिल क्लास से शुरू होती है, लोअर मिडिल क्लास इंक्लूड होते हैं, वर्किंग क्लास इंक्लूड करते हैं। अब कांग्रेस लेफ्ट के आने के पहले, लेफ्ट के आने से तो बहुत बढ़ जाता है, 1920 में All India Trade Union Congress बनाती है। उसके लीडर कौन है? आप सोच सुन के हैरान हो जाओगे, लाला लाजपत राय, सी आर दास और बाल गंगाधर तिलक। तिलक के सिवा तो किसी कोई सोचता भी नहीं था कि ये वर्किंग क्लास के साथ होंगे। तो एक सोच थी कि आगे बढ़ाया जाए। फिर किसान सभा बनाए जाते हैं, वो भी लेफ्ट बहुत आगे ले जाती है, पर किसान सभा बनाने में सिर्फ लेफ्ट का रोल नहीं था, सरदार वल्लभ भाई पटेल का बहुत बड़ा रो-, रोल था, जिनको राइट विंगर कहा जाता है, है ना।
कांग्रेस का
साथ ही साथ दलित को लाना, वो भी 1920 से शुरू हो जाता है, विमेन को लाना। तो ये जो एक्सपेंडिंग नेचर कि स्वराज किसके लिए, जिसमें जो सौरभ ने बात करी थी कि आखिर में अंत्योदय वाली बात थी कि हम आखिर, आखिरी आदमी तक कैसे पहुंचेंगे, तभी पहुंचोगे अगर आप सारे तबकों को साथ में लाओगे, सारे रिलीजन को, सारे क्लासेस को, सारे कास्ट्स को साथ में लाओगे।
समाज के आखिरी आदमी।